अस्सलाम viewers, welcome to my new recipe cook with arbia में आप सबका मोस्ट welcome है। आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही स्वादिष्ट सी और चटाकेदार सी मसाला नमकीन, बिल्कुल नहीं कहेंगे इसको, Murmura namkeen इसको कहेंगे, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और खाने में इतनी यमी लगती है ना कि बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इसको चट कर जाएंगे। एक बार आप बनाइए, महीनों इसको खाइए। स्टोर करना इसको बहुत आसान है, किसी भी एयरटाइट कंटेनर में आप इसको स्टोर करके हफ्तों के लिए या महीनों के लिए रख सकते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती है नमकीन। और सबसे बड़ी बात, बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी होती है ये और बहुत ज़्यादा जल्दी भी बन जाती है। इस रेसिपी को बनाने में आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और जब भी आपका कुछ भी स्नैक्स या नमकीन खाने का मन करे ना चाय के साथ, तो आप इसको बना लीजिए। तो रेसिपी शुरू करते हैं हम। हमने यहाँ पर ले ली है कढ़ाई और कढ़ाई में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल। आप चाहें तो इसकी जगह पे रिफाइंड ऑयल में भी इसको बना सकते हैं। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। जब ऑयल बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, क्योंकि ये मस्टर्ड ऑयल है, इसमें एक स्मेल होती है, उसको जब गर्म कर लेते हैं ना तब वो अच्छे से चली जाती है। अब यहाँ पर मैंने ले लिए हैं एक कटोरी मूंगफली के दाने, जो कि कच्चे वाले थे। इसको हमें फ्राई करना है, यानी कि भूनना है। तो यहाँ पर हम जो फ्लेम होगी ना वो मीडियम टू हाई होगी। ज़्यादातर हम मीडियम फ्लेम पर ही इसको भूनेंगे जब तक कि ये अच्छे से भुन नहीं जाएंगे। अच्छे से इसमें खुशबू भी आने लगेगी और इसमें जब ये चटकने की आवाज़ आने लगती है ना, मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से जब ये चटकने लगती है ना, तब आप समझिए कि मूंगफली आपकी भुन चुकी है। अगर हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर भूनेंगे ना तो ये जो ऑयल होता है ना बहुत ज़्यादा एब्जॉर्ब कर लेती है, जो कि फिर हमें खाने में खुद ही से नहीं अच्छी लगेगी। इसीलिए इसको मीडियम फ्लेम पर ही हमें इसको भूनना है और पाँच से छः मिनट हमें इसको भूनने में लगेंगे और ये भुन जाएगी। थोड़ी सी खरी सी भुनेगी ना, जो कि खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मूंगफली के जो दाने हमने लिए थे वो बहुत अच्छे से यहाँ पर भुन चुके हैं। हम इसको निकाल लेते हैं। अब वापस से इसी कढ़ाई में हम, जिसमें ऑयल बचा हुआ है, अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा करी पत्ता। करी पत्ता इसमें थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में डालिएगा, क्योंकि कोई भी नमकीन हो जब उसमें करी पत्ता का स्वाद आता है ना, वो बहुत अच्छा लगता है। फ्लेवर को भी बढ़ाता है, स्वाद को भी बढ़ाता है, खुशबू भी इसमें बहुत अच्छी आती है। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल ताज़ा फ्रेश करी पत्ता डाल रही हूँ। तो इस तरह से थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी में हम डालेंगे करी पत्ते को और इसको फ्राई करेंगे। फ्राई इतना करना है कि ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए, अच्छे से फ्राई हो जाए, ऑयल में इसका फ्लेवर भी आ जाए और जब ये नमकीन के साथ में हम खाएं तो बिल्कुल क्रिस्पी सा हमें लगे।
इतना हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर करी पत्ता जो है वो फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं Murmura. Murmura यानी कि इसको लाई भी कहते हैं, Murmura भी कहते हैं। तो यहाँ पे मैं दो कटोरी Murmura डाल रही हूँ। इसको हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। अभी आपको थोड़ा सा ऑयल नज़र आएगा, लेकिन जैसे जैसे ये क्रिस्पी होती जाएगी और फ्राई होती जाएगी ना, वैसे वैसे ऑयल सारा एब्जॉर्ब करती जाएगी। वैसे तो मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं डाला है, फिर भी अगर आपको लगता है ज़्यादा है तो आप थोड़ा कम ऑयल ऐड कर सकते हैं। बस इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर हमें छः से सात मिनट के लिए भूनना है, जब तक कि ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती है। थोड़ा सा हाथों से हम दबा करके देख लेंगे तो ये बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएगी। तब तक के लिए हमें इसको फ्राई करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑयल जो था वो बिल्कुल भी अब नज़र नहीं आ रहा है, बहुत अच्छे से इसने एब्जॉर्ब कर लिया है और जो Murmura है वो भी फ्राई हो चुका है, यानी कि भुन चुका है। अब यहाँ पे मसाले जो मैं डाल रही हूँ उसमें मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, काला नमक हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, सफ़ेद नमक हम नहीं डालेंगे। साथ ही इसमें चाट मसाला हम डालेंगे। तो चाट मसाला में भी नमक होता है, फिर हमने काला नमक भी डाला है, जिससे कि बहुत बढ़िया इस नमकीन में टेस्ट आता है। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैं थोड़ा कम डाल रही हूँ क्योंकि बच्चे भी खाएंगे इसको। साथ ही अब हम यहाँ पे डाल देते हैं मूंगफली के दाने। बस ये देखिए कितनी जल्दी से और कितनी आसानी से हमारी जो Murmura namkeen है ना वो तैयार हो गई है बन करके। अगर आपको थोड़ी सी मिठास अच्छी लगती है तो आप यहाँ पे हाफ टी स्पून के करीब चीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं, जिससे कि इसका जो टेस्ट होगा, बैलेंस होगा, वो अच्छे से हो जाएगा, यानी कि नमक भी और मीठा भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया से हमारी Murmura namkeen मार्केट से भी अच्छी आपको घर में बना करके रेडी कर सकते हैं। तो ये नमकीन जो हमारी वो बन करके रेडी हो गई है। आप इसको चाय के साथ लीजिए शाम में, जब ये आपका दिल करे कुछ हल्का फुल्का खाने का, तो आप ये स्नैक्स झटपट से बना करके तैयार कर सकते हैं और इसको आप खा सकते हैं, या फिर आप इसको स्टोर करके रख लीजिए, जिसको आप जब दिल करे आपका चाय के साथ में, या फिर बच्चों को भी क्या होता है ना कि बीच-बीच में कुछ-कुछ खाने का मन होता है, तो आप उस टाइम पे बच्चों को भी दे सकते हैं। बहुत ही इजी और क्विकली रेसिपी है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अब मैं आपको स्टोर करने का तरीका बताती हूँ कि इस तरह से कोई भी आप एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए और जब ये ठंडी हो जाए ना, बिल्कुल ठंडी हो जाए, तब हम इसको स्टोर करेंगे। गरम-गरम हम इसको बिल्कुल भी स्टोर नहीं करेंगे, वरना ये सारी की सारी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी। तो जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हम इसको इस तरह से किसी भी कांच के कंटेनर में रख लेंगे और फिर इसको कवर करके आप एक से दो हफ्ते के लिए यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आगे इसको आप शेयर भी कर दीजिएगा। और जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम आपसे अगली रेसिपी में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।